करने का स्टाइल लोगों को पसंद आये चाहिना आये ये बात हर कोई स्विकार करेगा कि के पाठक जो काम करते हूं इमानधारी से करते हैं आज अगर डंडा चल रहा है तो सिच्चा बिवस्ता बिहार की हमेसा से सवालों के खेरे में रही है और अपर मुख सचीब केके पाठक तो लगातार जिस तरीके से काम कर रहे हैं कई लोग उनकी अलोशना कर रहे हैं मगर कई लोग ऐसे भी हैं जो तारीप भी कर रहे हैं क्योंकि बेसक बदलाव तो हुआ है सिच्छा बेवस्था में कई ना कई बदलाव दिख भी रहा है मगर जो एक्षन है उस पर सवाल उठ रहा है हमा साथ सचीदार राई जी हैं बेवाकी से अपनी बातों को रखते हैं इनसे बात करेंगे सर पहला सवाल तो यही होगा कि केके पाठक जी का काम कैसा लग रहा है देखे केके पाठक जी के काम करने का स्टाइल लोगों को पसंद आये चाहे ना आये यह बात तो हर कोई स्विकार करेगा कि केके पाठक जो काम करते हो इमानदारी से करते है और खासकर कि इस बार जो उनको काम मिला है फिए सिख्छा ब्योस्ता को दुरूस्त करने का तो तो सिर्फ एक केके पाठक से यह होने वाला नहीं है को कि जब तक पूरा तंत्र शिक्छा ब्योस्ता को लेकर संजीदा नहीं होगा समयद अलसिल नहीं होगा तब बसीम जी पूरे तंत्र को होना पड़ेगा को कि देखे शिख्षा के लिए कई चीजों के जिवरत पड़ती है एक तो इसके लिए भवन चाहिए भवन के अंदर फर्णिचर चाहिए उपसकर चाहिए योग जिख्षक चाहिए फिर उनुकी उपस्तिति होनी चाहिए जो आजकल नए सबसे बड़ी बात है कि आप शिख्षा के देश्कूल चलाते हैं ना कि खिचरी बातने के लिए बहुत महत पूर्ण है पिछले 32-33 वर्सों में जब से मैंने दिखा है या तुरा उसके और पहले समय करूंगा बिद्याले जो है वो खिचरी बातने का केंदर बना हुआ है और महा बिद्याले जो है वो डिग्री बातने के लिक्री से उपर उठ सका है मैं खिचरी के खिलाफ नहीं हूँ नेकि उसके दूसरे तरीके में खिचरी बनाकर खिलाया जाए या कोई आवशक नहीं है पूश्रण देने के दूसरे तरीके भी आजकल आ गये है और उसमें सिक्षक जो है खिचरी बनवाने और मातने में खिलाने में लगे रहें तो भी पढ़ाएंगे कब उसी से प्रश्टा चार का भी जन्म होता है इसलिए बच्चों को पोश्रण देने के बहुत तरीके आगा है डीवीटी वगरा होने लगा है या किसी एक्टर्नल एजनसी को दिया जा सकता है और बहुत रही सब्सक्राइब करने में लर्निंग को इंप्रूव करने में बचे सीखे उस पर काम करने में काम करेगा इसके लिए केवल एक सिच्छा की परश्थित्ति परयात नहीं है सिच्छा की गुणवत्ता सिच्छा को कि समय समय पर जो ट्रेनिंग दिया जाता है वह भी आवश्यक है और सबसे जद आवश्यक है कि परयाप्त संख्या में भवन में कम रहे हो और टीचर स्टूडेंट रेशियो ठीक हो स्टूडेंट्स को जो है सो घरों से निकाला क्या है इसमां धाए सब्सक्राइब में कई जह 시ंव को कि तरीके से केके पाठा की आपको मनेया का नहीं है चाहिए विल्कुल ज़रूरी है अगर आप चाहते हैं कि आपको राज्यकर्मी का दरजाविए राज्यकर्मी का दरजान भी मिले आप शिचक बना स्विकार किये हैं को भी समझना होगा कि आपके जुबारी जुग है केवल राजनिती करने का नहीं है और हमारा मान दें में पर स्वेम से बच्चों को पढ़ाते सोहन से मिदालें गुदा समय देते जिसके लिया को तंखा दी आती यह तिसे को डंडा चल रहा है और उच्ज्ट को मनना पड़ेगा उनकी कमी के चलता चल रहा है और इसलिए लगए नहीं को जानता हूं जोरें कर रहें और नहीं सक कर रहे हैं वह साफ तोर पर दरसाता है कि वह गरीब सोसीद वंजीद दलीतों को आगे बढ़ता देखना नहीं चाहते हैं वह नहीं चाहते हैं कि यह वर्ग विरोध करना मतलब गरीब कई टलीध सोसीद वंजीद दलीतों का विरूध करना की मानता हूं कि कुछ वर्गों में ज्यादा है उनका नुदा अधिक है और उनको जब तक अब शिक्षित नहीं करेंगे तब तक वह सबल नहीं होंगे तो वह गरीबी रहेंगे, वह बंचिती रहेंगे, वह सोशिती रहेंगे इसे दिए शिक्षा से शुरुवात है, शिक्षा अपने आप में फर्याप्त नहीं है, शिक्षा के बाद रोजगार की बाता आएगी, शिक्षा के बाद खेती को कैसे इंपरूब कहांगे जागा उसकी बाता आएगी, समाजिक समरस्ता पर भी काम करना पड़ेगा, पर अच्छी होती है अच्छित रहता है तब दूस्रों के समझाए हुए बाकाय वे राष्टे पर चलता है इसे सिख्छा के बारे में कोई करने को दियार नहीं हो हर बरकेएअ मीट हो राट जिस समाच सिख्छा हर समाच की लोगों को शिख्छा अपने घर के पास मिलना चाहिए उचित मिलना चाहिए और पुर्वॉत्त माट पाठक के एक्षन से और एक्षन मोट से बिहार की सिच्छा विवस्ता बदली है दुरूस होई है कुछ तस्वीरे जो है वो बदलती दिख रही है अभी तकदीर नहीं बदल सकता कुछ तस्वीरे बदली शुरुवात है लेकिन क्या सस्थेंड रहेगा क्या इसी तरह से चलत चलेगा मैं मानता हूं कि पांच वर्ष अगर इस तरह से प्रयास होता रहा तो बिहार के सिच्छा विवस्ता को हम लोग बाकी राजियों के मुकाबले में उससे बहतर ही बनाने में सपर हो जाए तो आपने सुना सचीदा नराई जी को खैरी स्टूडियो में इतना ही आप का बहुत बहुत सुक्रें के काम करने का स्टाइल लोगों को पसंद आये चाहना आये यह ऐदी करेंगा कि क्यों करते हो इमांदारी से करते हैं आज उनको काम मिला है तुछा विवस्ता को दूस्त करने का तो सिर्फ एक के पाठक से यहने वाला नहीं है आज आज अगर डं कहीं और कर रहते हैं और तन्खा उठा रहते हैं